Hello everyone, welcome back to Electrical Engineering M C Qs. आज हम लोग S S C J E electrical D M R C Coal India twenty twenty के लिए जो हमने सीरीज लॉन्च की है सुपर एमसीक्यू सीरीज, उसका हम पार्ट फोर देखने वाले हैं। आज के सेशन में हम AC Fundamentals के ऊपर कुछ ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करने वाले हैं जो ये तीनों एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस सेशन को आप कंप्लीट एंड तक देखिएगा। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। सेशन को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम डेली फाइव मिनट एक्सप्रेस पे daily one liner current affairs हम लोग अपलोड कर रहे हैं, तो प्लीज़ COACHIFY channel को जाकर सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को हिट करिएगा, सो that आपको डेली फाइव मिनट एक्सप्रेस में आपके करंट अफेयर्स के रिलेटेड जो भी क्वेरीज आती है वो पूरे कवर हो जाए। देखिए मैं आपको एक कैलकुलेशन बता दूं, अगर आप डेली के फाइव मिनट्स देते हो तो एक कंप्लीट थर्टी डेज में आपको सिर्फ two point five hours spend करने होंगे और आप उस two point five per hours two point five hours जो आप स्पेंड करोगे पर मंथली, उसमें आपके सारे टेक्निकल सारे करंट अफेयर्स से रिलेटेड जो भी सेशंस रहते हैं वो आपके कंप्लीट क्लियर हो जाएंगे। साथ ही साथ ये आपको आपके टेक्निकल एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। देखिए मैं आपको बता दूं, अगर S S C J E का पेपर वन में मान लो फिफ्टी क्वेश्चन रीजनिंग के है, फिफ्टी क्वेश्चन हमारे करंट अफेयर्स के और हंड्रेड क्वेश्चन इलेक्ट्रिकल के, तो ये हंड्रेड क्वेश्चन में से सारे लोग कंप्लीट करते हैं। बट अगर जो लोग ये फिफ्टी क्वेश्चन जो रहते हैं करंट अफेयर्स और रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में, इसमें भी स्कोर कर लेता है तो उसका सिलेक्शन पक्का होता है। इसलिए हम ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको हमेशा बोलते आता रहा हूँ कि आप प्लीज़ COACHIFY channel को जाके सब्सक्राइब कीजिएगा और आप हमारी जो नई सीरीज है five minute express daily current affairs की, प्लीज़ उसको जाके देखिएगा। आज हमने फाइव मिनट्स में फिफ्थ फरवरी के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे आज ही के मान लो वो हमने कवर किए, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप प्लीज़ जाके देखिएगा। और साथ ही साथ आप लोग हमारे जो नए चैनल है टेलीग्राम पे लॉन्च किया है उस पर भी जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, Electrical Engineering MCQs और COACHIFY अंडर ऑफिशियल पे, उस पर हम लोग पीडीएफ्स अपलोड कर देते हैं। सो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। देखिए प्रीवियस सेशन में मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, an electromagnetic electromagnet should have, तो उसका करेक्ट आंसर था हाई रिटेंटिविटी। देखिए मैंने दो क्वेश्चंस पूछे थे, परमानेंट मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट की दो प्रॉपर्टीज बताए थे, आपको ध्यान में रखना होगा, electromagnet should have high retentivity and low coercivity. Okay, ये इसकी दो प्रॉपर्टीज है, आपके प्रीवियस सेशन में मैंने अपलोड आपको समझा दिया है। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। ये हमारा क्लास फोर्थ है। एक्चुअली हम लोगों ने तीन अभी तक के सेशन कवर कर चुके हैं। देखिए basic concept and circuit law पे दो सेशन हमने ऑलरेडी कवर करा चुके हैं। मैग्नेटिक सर्किट पे हमारा प्रीवियस सेशन हो चुका है, अगर उसको नहीं देखा होगा तो यहाँ पे आई बटन पे आप क्लिक करके सारे सेशन ये देख सकते हो। अभी आज के सेशन में हम लोग AC Fundamentals के ऊपर क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the average value of a sinusoidal current is two hundred amperes, what will be the R M S values. देखिए मैं आपके पूरे फंडामेंटल्स जो है एसी फंडामेंटल एसी सेक्शन में से एसी फंडामेंटल सेक्शंस के जो भी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है उसको हम लोग डिस्कस करने वाले। देखिए इस तरीके से जो प्रीलिम्स लेवल में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है हमें हमें कि average value of sinusoidal value हमारे पास गिवन है, आई ए एवरेज हमारे पास गिवन है जो कि है टू हंड्रेड एम्पियर। अभी हम लोगों को simply R M S value find out करनी है। देखिए इसका कोई डायरेक्ट कन्वर्जन नहीं कर सकते। देखिए सबसे पहले हम लोगों को मैक्सिमम वैल्यू निकालनी पड़ेगी। मैक्सिमम वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, आपको एक फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा, I average is equals to two by pi into I M. ये I am की वैल्यू इससे निकाल सकते हैं हम लोग। देखिए तो that means ये टू बाय फाइव क्या होता है, zero point six three seven I M. ये ऐसा भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, I M I average is equals to zero point six three seven times of I M. Okay, देखिए इसका कलर चेंज कर देते हैं so that you will get a better clarity. Okay, तो अभी हम लोग इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, I average given है, सो I am I am हम डायरेक्टली निकाल निकाल सकते हैं इसमें से ये वैल्यू पुट करके, I average यहाँ पे पुट करके, तो हमारे पास मैक्सिमम करंट की वैल्यू आ जाएगी three one four point one five nine amperes. ये आपको कोई ज़रूरत नहीं कि, कि अप्रोक्सीमेट निकालो, अगर आपको अपने I M is equal to three hundred fourteen भी निकाल लिया तो भी चल जाता है आंसर, क्योंकि ऑप्शन सी वैसे कोरिलेट कर रहे हैं। ओके, तो I R M S का वैल्यू हम लोग कैसे निकालेंगे, I R M S equals to I M का वैल्यू गिवन है, हम लोग उसको रूट टू से डिवाइड करेंगे, that means three one four upon root two. Okay, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगा two twenty two amperes. This will be the value of I R M S. हम लोगों को आर एम एस का वैल्यू पूछा है, तो option B will be correct answer for this question. देखिए हम सबसे पहले हम लोगों के पास एवरेज वैल्यू गिवन थी, उसको हमने zero point six three seven six three seven से डिवाइड कर दिया तो हमें ये I am का वैल्यू मिल गया। Okay, then I R M S का फॉर्मूला क्या होता है, I M by root two. I R M S is equals to I M by root two. ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है, एग्जाम के टाइम पे हमें नहीं याद आते, इसको आपको इसलिए ध्यान से याद रखना होगा। इसको हम लोग डायरेक्टली ऐसा लिख सकते हैं zero point seven zero seven times of I M. Okay, I R M S equals to. I hope आपको ये फंडामेंटल्स क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए सेशन को नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The average power dissipated in fifty ohm resistor in the following circuit will be. हमारे पास एक अल्टरनेटिंग सोर्स है यहाँ पे गिवन है और एक रेजिस्टेंस उसमें कनेक्टेड है फिफ्टी ओम्स का। हमारे पास एवरेज पावर डिसिपेशन हम लोगों को पूछा है। देखिए I am, ये जो करंट करंट का इक्वेशन हमारे पास गिवन है, Twelve sine omega t, ये होता है ओमेगा का वैल्यू, एंगुलर फ्रिक्वेंसी, ये होता है I am का वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यूज रहती है, ठीक है। तो हम लोग कैसे निकालेंगे, I M is equal to V M by R. Okay, ये वोल्टेज का वैल्यू है। चलिए हम लोगों ने वोल्टेज सोर्स यहाँ पे कनेक्टेड करके रखा है और यहाँ पे resistance source. Okay, that means V M omega ये एक ही रहता है। That means अगर यहाँ पे जो इनिशियल वैल्यू रहती है ये रहती है maximum value sine of omega t. Okay, जैसे अगर आई का हम लोग इक्वेशन निकलते हैं I M sine omega t, या फिर वी हम लोग लिखते हैं तो V M sine of omega t. Okay, ये दो इक्वेशंस रहते हैं जिससे हम लोग करंट और वोल्टेज निकालते हैं, या फिर हम लोग करंट को कैसे डिफाइन करते हैं, अल्टरनेटिंग करंट को I M sine omega t से और वी को V M sine omega t. Okay, तो हम लोग यहाँ पे करंट निकाल लेंगे, I M is equal to V M by R. V M कितना है हमारे पास, ट्वेल्व बाय फिफ्टी। ओके, तो करंट कितना आ जाएगा, zero point twenty four amperes. अभी यहाँ पे एक छोटा सी बात ध्यान में रखनी होगी यहाँ पे कि हम लोगों को एवरेज पावर डिसिपेशन पूछा है, that means P is equal to I M square into R. आपको पता होगा पावर डिसिपेशन का फॉर्मूला क्या था, आई स्क्वायर are. ये जो यहाँ पे रजिस्टर कनेक्टेड है इसमें जो पावर डिसिपेट होती है वो in the form of heat होती है, ये ध्यान में रखना होगा। जो भी रजिस्टर रजिस्टर में पावर डिसिपेट होती है, जो रजिस्टर पावर कंज्यूम करता है वो in the form of heat रहते हैं, ये ध्यान में रखना होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। I M square by R upon two, तो सबसे हम लोग वैल्यू पुट करते थे इसमें zero point two four square into fifty upon two, तो हम लोग आप लोग इसको कैलकुलेट करेंगे तो you will get a one point four four watt as the correct answer. Okay, option B will be correct answer for this question. The next question is, in an A C circuit electrical energy is consumed in capacitor, inductor या फिर दोनों में या फिर रजिस्टर में। देखिए आपको ध्यान में रखना होगा एसी सर्किट पूछा गया है यहाँ पे। ओके, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। देखिए एसी सर्किट पूछा गया। Okay, electrical energy consumed in a, there is no energy consumed consumed in a capacitor और इधर inductor, only resistor consumes the energy. देखिए कैसा होता है, ये रजिस्टर है मान लो, इसमें जो भी ड्रॉप होता है ये in the form of heat रहता है। ओके, जो भी पावर इसमें कंज्यूम होता है वो heat in the form of heat dissipate हो जाता है, ये हीट में कन्वर्ट होके ये पावर कंज्यूम होता है रजिस्टर में। ओके, जहाँ पे कैपेसिटर और यहाँ पे इंडक्टर की बात आती है इसमें कोई भी पावर डिसिपेट नहीं होता है। इन the pure capacitor और प्योर इंडक्टर की बात करो, अगर मान लो यहाँ पे कुछ इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है तो उसमें पावर कंज्यूम हो सकता है थोड़ा, बट लेकिन प्योर कैपेसिटर और प्योर इंडक्टर में कोई भी एनर्जी कंज्यूम नहीं होता है। ओके, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D will be the correct answer.
ये कैपेसिटर और inductor temporary energy storing devices है। इसमें जो इंडक्टर आपको पता होगा, इंडक्टर में in the form of electromagnetic field energy store होती है और कैपेसिटर में in the form of charge energy store होती है for the temporary moment. The next question is the R M S value of a current is given by I is equals to ten plus five cos six twenty eight t plus thirty degree ampere is given as. यहाँ पे अभी हम लोगों को आर एम एस वैल्यू पूछी है। देखिए सबसे पहले इस इक्वेशन में अब हम लोग ध्यान ध्यान में रखते हैं कि यहाँ पे अभी हमने एक इक्वेशन देखा था कि हमने पहले बोले थे कि यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू रहती है, बट यहाँ पे टेन प्लस बोला गया, तो ये जो वैल्यू रहती है ये डी सी कंपोनेंट रहता है। ओके, ये आपको ध्यान में रखने होंगे। और यहाँ पे जो वैल्यूज है फाइव, ये मैक्सिमम। ओके, करंट हमारा करंट का इक्वेशन हमारे पास गिवन है, तो हम लोगों को आर एम एस वैल्यू कैसे निकाल पाएंगे हम लोग? Therefore R M S value will be equals to under root of D C square plus R M S value of A C, A C quantity, इसका स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास डी सी का वैल्यू कितना है, टेन स्क्वायर प्लस यहाँ पे जो वैल्यू गिवन है हमारे पास फाइव, I am का वैल्यू गिवन है, तो हम लोग उसको रूट टू से डिवाइड कर देंगे, फाइव बाय रूट टू, तो हमारे पास कितना वैल्यू आ जाएगा आर एम एस वैल्यू, तो फाइव बाय रूट टू। अभी हमने देखा इसको स्क्वायर करते हैं, इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो टेन का स्क्वायर हंड्रेड प्लस फाइव का ट्वेंटी फाइव, रूट टू से square cancel, that means two, तो हमारे पास यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हो जाएगा under root of two twenty five by two, तो हमारे पास एक इसका फाइनल आंसर आ जाएगा fifteen under root two. Option में ऑप्शन थर्ड ऑप्शन ये करेक्ट आंसर है यहाँ पे given, option C will be correct answer. I hope आप इसको एक बार ध्यान से देख सकते हैं स्क्रीनशॉट, ये स्क्रीन को, और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए सेशन में मैं इसलिए बोलता हूँ कि जो भी सेशन में हम बाकी सारी चीज़ें एक्सप्लेन डिस्कस करते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है आपके एग्जाम के लिए, इसीलिए आप सेशन को कंप्लीट एंड तक देखा करेगा विदाउट स्किप करके, तभी जाके आपको सेशन समझ आएगा। सेशन में हम लोग भले टेन क्वेश्चन का क्यों ना लेते हो, लेकिन इस टेन क्वेश्चन से मैं multiple twenty to thirty question हम लोग आप लोगों को डिस्कस कर देते हो किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं मल्टीपल। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The next question is, in a pure resistive circuit the instantaneous voltage and the current are given by V is equals to two fifty sin three hundred fourteen t, I is equals to ten sin three hundred fourteen t। ये दो सौ पचास और टेन क्या है अभी तक आपको समझ में आएगा, ये दो सौ पचास है मैक्सिमम वैल्यूज ऑफ वोल्टेज और टेन क्या है मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट। तो यहाँ पे इंस्टेंटेनियस पूछा है, तो इंस्टेंटेनियस मतलब इस पीक पे, ओके, जो ऐसे सिग्नल का इंस्टेंटेनियस वैल्यूज रहते हैं इस पीक का value power drop peak power हम लोगों को पूछा गया है। तो हम लोग कैसा मल्टीप्लाई करेंगे, सिंपली सिंपल है इसका solution, I M V M into I M, okay, we will get a peak power. तो हम लोग टू फिफ्टी इंटू टेन करते We will get twenty-five hundred watt as a peak power. Option C will be correct answer. The next question is the inductive reactance of a circuit is directly proportional to या फिर inversely proportional to frequency. Inductive reactance मतलब क्या होता है? X L which is equals to two pi F L. आप देख सकते हो ये फॉर्मूला होता है इंडक्टिव रिएक्टेंस का। और कैपेसिटिव रिएक्टेंस का क्या होता है? X C is equals to one upon two pi F C. यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी के। सो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option A. The next question is power absorbed in a pure inductive circuit is zero because power absorbed in a pure inductive circuit is zero because the power factor of the circuit is zero. देखिए पावर का हम पावर कंजम्पशन हम लोगों को कैसे निकालते हैं? Voltage multiplied by current into cos phi. ये cos phi क्या होता है? ये होता है पावर फैक्टर। इसी को हम लोग कैसे लिखते हैं? R by Z. हम लोग के पास प्योर इंडक्टिव सर्किट है, that means हमारा जो रेजिस्टेंस है वो जीरो है, तो ये कंप्लीटली ये cos phi की जो वैल्यू हो जाएगी, यहाँ पे इम्पीडेंस जो भी है इसका, इसमें भले कितना भी वैल्यू क्यों ना हो, लेकिन आर न्यूमरेटर में वैल्यू जीरो है तो हमारा cos phi zero हो जाएगा। चाहे हम कितना भी वैल्यू से मल्टीप्लाई करें हमारा total power consumption P is equals to zero zero ही आना है। That means power absorbed in a pure inductive circuit is zero because the power factor of the circuit is zero. Option C will be the correct answer for this question. The next and very important question, the alternating voltage V is equals to V M sin theta is applied to a pure capacitive circuit. The current equation will be given by, आपको कैपेसिटिव सर्किट पूछा गया है, pure capacitive. Pure capacitive circuit में करंट जो है वो लीड करता है वोल्टेज को। ओके, ये आपको ध्यान में रखना होगा बाय नाइन्टी डिग्री। इसी तरह आप वेव फॉर्म में भी देख सकते हो, ये करंट यहाँ पे लीड कर रहा है और वोल्टेज यहाँ पे जो है, या इस यहाँ पे देख सकते हो ये लैग कर रहा है फॉर टू this current. ये फर्स्ट वाला जो ये करंट है देने वोल्टेज है। ओके, आप देख सकते हो। इसी तरह यहाँ पे आईसी और वीसी आप देख सकते हो। That means I C is leading V C by ninety degree. Okay, तो नाइन्टी डिग्री को हम रेडियंस में कैसे लिखते लिखते हैं? Pi by two, that means plus हो जाना चाहिए इसमें। तो I M sine theta plus pi by two, option D will be correct answer for this question. Pi by two that means ninety degree से ये लीड कर रहा है। Okay, so option D will be correct answer for this question. आपको ध्यान में रखना होगा कि आपको COACHIFY चैनल को भी जाके सब्सक्राइब करना है और आज के जो करंट अफेयर हमने अपलोड किए वो इस सेशन के बाद में प्लीज़ पाँच मिनट में जाके देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग उसमें कवर करते हैं। तो अब by the by the examination date date आपके कंप्लीट क्वेश्चंस पूरे हो जाएंगे। देखिए उस पाँच मिनट के जो भी आप डेली अगर आप देते हो पाँच मिनट में, अगर कोई स्टूडेंट डेडिकेटेड है एग्जामिनेशन के लिए तो उसके करंट अफेयर्स का जो उसके डाउट रहता है एक दिन पहले आपको करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आपके कंप्लीट पाँच मिनट में हर दिन अगर आप उसको देते हो डेडिकेटली तो आपके करंट अफेयर्स से जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो आपको ध्यान में अभी से आना चालू हो जाएंगे और आपको एग्जाम के पहले कोई भी सेशन को देखने की ज़रूरत नहीं रहेगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, the average value of D C average value of two ampere D C current is, average value of two ampere D C current बोला गया तो वो दो एम्पियर ही रहता है। इसको एवरेज बोला that means हम लोग टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड नहीं करेंगे, वो उतना ही वैल्यू रहता है, average value of D C current. Okay, option C will be correct answer for this question. The next question is, an alternating current cannot be measured by D C ammeter because it is virtual, A C cannot pass through D C ammeter. Wrong है ये। Average value of A C over one cycle is zero. Okay, आप देख सकते हो दोनों भी पीक यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे निगेटिव, अगर हम हम लोग उसका एवरेजिंग करते तो इसका वैल्यू आ जाएगा zero. Option C will be correct answer for this question. Alternating current can not measured by D C ammeter because उसका जो भी एवरेज होता है for this for the one cycle is equals to zero. Okay, इसीलिए हम लोग उसको मेजर नहीं कर सकते डी सी एमीटर से। सो, ये थे हमारे सारे ten questions for this A C fundamental session. मैं आपको एक और क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ, आप प्लीज़ मुझे इसमें ऑप्शन में से करेक्ट आंसर बताइएगा। अगर आपने इस सेशन को कंप्लीट अच्छे से देखा होगा तो आपको इसका आंसर आ जाएगा, अभी हमने डिस्कस किया था। The time period for the direct current is zero और इन्फिनिटी। आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताना है। प्रीवियस सेशन का मैंने आंसर आपको इस सेशन में बता दिया है, तो प्लीज़ I hope आपका इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सो, आप Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब करें, इस सेशन को लाइक करें और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और इस सेशन को आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करना है। So till the next time I will see you and have a nice day.